अल्वे अबरिवन तो आज यह तो पिकाम कवर करेंगे इस मोशन विद वैरियेबल एक्सेलरेशन वैरियेबल एक्सेलरेशन ठीक है तो आको यह बात ध्यान रखने हैं हमारे पास दो एक्वेशन्स थी we have four equation V is equal to U plus A T S is equal to U T plus half A T square V square is equal to U square plus 2 A S and S nth is equal to U plus A by 2 2 A minus Y four equation we have but all these equations are varied only for constant acceleration these are not varied for variable acceleration तो जब भी acceleration variable होगा तो आप यह equations use नहीं कर सकते गलत देंगे ठीक है आप यह equation use ही नहीं कर सकते यह सारी equations किसके लिए वैरिड हैं हैं constant acceleration के लिए ही वैरिड हैं आप में बात ध्यान लखने हैं अब मैं जो बात कर रहा हूँ किसकी बात कर रहा हूँ वैरिड एक्सिलेरेशन की अचा एक्सिलेरेशन वैरिड है तो वैरिड इस तरह से हो सकता है यह बात ध्यान समय है टीन केस पॉसिबल है acceleration can be the function of time मतलब एक्सांडर के तोर के देखें हैं हम acceleration आपको ऐस देख देख 2t square plus t plus 4 देगिया यह acceleration variable है क्योंकि यह time point depend करता है time बढ़एगा तो acceleration की value change होगी time change होगा तो acceleration की value क्या होई change होगी acceleration या तो function of time रहेगा होँ सकता है acceleration जो है आपका यह function of position function of distance रहे पोजिशन हो तो इसका example क्या रहेगा माझले आपको देख आपको देख नखा है acceleration हो सकता है कि आगे-आगे से आप बढ़ें वैसे-वैसे acceleration चेंज हो तो इन दुनों में से कोई साभी case possible है एक और case possible है third case कि हो सकता है acceleration आपका velocity का function रहा हो है ना time position और velocity तीनों का function possible है acceleration acceleration आपको दे रखाओ मालेज़े 4B square minus 2 कुछ भी दे रखाओ यह जांपल लिए तोरके मैंने आपको पताया है तो acceleration के एंदिया function of time function of time का मतलब होता है कि acceleration time पर depend कर रहा है जैसे मैंने example आपको दिया ऐसे acceleration function of position का मतलब हो गया acceleration है पोजिशन पर depend कर रहा है अब अगर हमें variable acceleration दे रखाओ फिर हमसे पूछे का बताइए अगर acceleration यह है तो velocity कितने किसी instant कितनी होगी है displacement किसी कितना होगा तो हमसे पूछा जा सकता है ठीक है थोड़ा complicated हुगा यह normal condition इसमें apply नहीं कर सकते है तो आपको ध्यान रखना है तो यह 3 case मैंने आपको बता है तो हम अभी जो cover करना जा रहे हो तो first case कवर करते हैं तो first case में क्या होगा पहले देखते है फिर second case फिर third case की भी हम बात करेंगे तो first case में क्या acceleration is equal to function of time इस case में जो solution आता है इसका अगर आप समान लेजिए पूछता है कि velocity at any instant आपको निकालनी है तो आप जानते हो find velocity instantaneous velocity कर जाते हैं find instantaneous velocity यह velocity at any instant कितनी है आईगी आपसे इसे पूछ लेता है अगर एक acceleration दे रखता है concern of time और आपसे पूछता है instantaneous velocity तो कैसे करूछता है a is equal to क्या होता है dv over dt होता है तो a is equal to क्या हो जाएगा भई tv over dt और यह क्या जाएगा function of time इसके example हम बात मिलेंगा भी function of time मानकी कर रहें ठीक है इसके function of time दे रहे हो इसको में replace कर देंगे बाद में अभी हम फॉर्मा निकाल रहे है क्या है का फॉर्मूला तो dv is equal to आजाएगा function of time multiplied dt अब integrating कर देते हैं बोथ साइड इंटीग्रेटिंग बोथ साइड तो अब हम इसको integrate करते हैं बोथ साइड विद प्रॉपर लिमेट्स देखते हैं क्या आएगा तो इस case में जो अपने पास answer आजाएगा इस तरह से आजाएगा और dv को integrate कर लेते हैं एक साइड में और दूसरा लिखा हुआ है function of time और multiply लिखते हैं अब देखिए ये d के बाद जो लिखा होता है हम पर limit उसी की आती है अगर d के बाद v लिखा ह लिखा है टो limit v गिया रिखिए d के बाद एक्स लिखा होता है टो limit x किया पी time यव बराबर किसी instant stat होती है उसको उसको में भी मान लिया तो इस्टांटेंग में इसंप उख ली निक्राइंए अब किसे इस्टांट हम इसका क्यOT अब किसे इस्टांट देघे हैं। एक आफ लिख लगा सुटारा लो वही तो मेटा जली है। पर कल्दों कर ईसको आफ्योन कर सकते हैं। इसको ऐसे में लिख सकते हैं डी वी का integration तो भी आएगा आपको integration नहीं आता है तो आप वीडियो रेक्षिल integration मुझा पहले देख लेंगे डी वी का integration भी आएगा और limit लिखे हुए u और v इसका integration अभी वी function of time दिया नहीं तो आपको ऐसे लिखना है तो देगा तो हम बाद में इसकी value put कर लेंगे तो ft dt तो यहां पर पहले v के place पे भी लिखना है फिर minus lower limit लिखे आती है variable के place पे तो v minus u is equal to क्या हो जाएगा भाई integration ft dt ले रहे तो यह formula आपके पास finally आ जाएगा वो क्या आजाएगा formula जो आपके पास आ जाएगा v is equal to u plus integration 0 से t ft dt यह formula आप याद करने पॉनल नहीं याद करना है तो आपको concept पता होना चाहिए समय ने किया था वैसे आपको करना है अब starting से भी कर सक्क्यों भी नाया तो इस पे question कर लेते हैं लगे हाथ उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगी तो एक example लिखते है कैसे question पूछता है इस पे question कैसे पूछते है तो कर रहा है और जो इसकी initial velocity है पार्टिकल की initial velocity जो दे रखी है वो दे रखी है 4 meter per second तो आपको find करना है velocity आपको t is equal to 2 second पर velocity को पता करना है या तो आप इस formula को direct use कर लें आपको formula याद नहीं करना है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि dv by dt कि is equal to क्या हो जाएगा t plus 4 यह कैसे है क्योंकि a is equal to होता है dv by dt अब आप क्या करोगे dv को तो एक तरफ लिखा रहने दोगे t plus 4 multiply कर दोगे आप dt फिर कर दोगे इंटीग्रेटिंग बोस साइट तो इधर भी integration का sign लेगा तो इधर भी integration का sign लेगा तो time की limits नहीं लिखने है time जो 0 होता है तो initial speed होती है हमेशा तो कितनी है यू इसकी value हम देख लिए में value दे रखिए 4 मिटर पर सेक्ट इसकी value हम बाद में put कर लेंगा अभी यू लिख दिया हमें यह हमें निकालना है time ऐसा time दो second पर निकालना है तो दो second पर जो हमें velocity मान लिए वो कितनी मान लिए है वी है ना तो dv का integration क्या आता है वी दी वी का integration क्या आता है वी तो वी लिमिट देखते है यू और यहां पर आजाएगी वी इधर क्या आजाएगा वी टी का integration आएगा t square upon 2 प्लस 4 का integration आएगा 4t मैंने integrate भी कर दिया लिमिट है 0 से 2 जहां पर आएगा v minus u इसके equal to आजाएगा 2 की value पुट करते हैं यहां पर चलिए तो 4 upon में 2 फिर 4 multiplied 2 पुट कर लेते हैं यहां पर प्लस आएगा तो अच्छा भी यू कितना है यू आपका दे रखा था 4 तो इसकी value पुट कर देते हैं 4 लिखते हैं इसके place यू कितना दे रखा था तो फोल मीटर पर सके हैं अब आगे देखते हैं 4 by 2 तो 2 हो गया 4 तो जाओ गया 8 अच्छा माइनस क्लिमिट और लिखनी थी माइनस क्लिमिट लिखी नहीं मैंने जानगा थी माइनस अगने यहां पर जीरो आएगा और माइनस यहां पर लिमिट रख्के आती है ती के place पे यहां पर ती था तो 2 का square 4 हो गया आप वार में 2 तो लिखनी जाएगा फिर 4 तो ल लिमिट पुट करने होती है फिर जो वेरिबल दिया था उसके place पे लोवर लिमिट पुट करने होती है और बीच में मैनस लगाना होता है अब बी कितना जाएगा वही आपका वी आजाएगा आठ और यह आपका 14 मीटर पर सेकेंड यह रहे तो आप इस तरह से solve करोगी ऐसे question अगर आपको acceleration दे रखो as a function of time और आपसे पूछता है किसी instant velocity क्या आएगी तो आपको ऐसे ही solve करना है चलिए आगे बढ़ते हैं इसी प acceleration is the function of time and you have to find find displacement covered in time 0 से कैसी भी interval से पूछता है T1 से T2 interval की बीच को आपको time बताना है ऐसा T1 से T2 T1 से T2 interval की बीच आपको time का पता करना है यह होई तो displacement निगाना है T1 से T2 time की बीच जो हमारा displacement आएगा अगर आपका जो acceleration है it is the function of time तो क्या आने वाला है यह आपको पता करना है यह है तो इसकी आप direct formula यूश कर दोगे मैं आपको formula बता जाएता हूं जो formula आएगा इसका displacement is equal to आजाएगा U multiply T2 minus T1 ठीक है plus यहां पर T1 limit लगा दोगे आप यहां पर T2 limit लगा दोगे function of time ठीक है तो Ft dt double integration करना आपको ध्यान रखना है इसका हमें दो बार integration करना पड़ेगा तो इसको ऐसे नहीं ऐसे रिखना पड़ेगा इतनों डुक्यों से रिखना हो इसको एक बार T1 T2 ठीक है फिर एक bracket टो अलिग जाप यहां पर integration Ft dt ठीक है और यह आपका हो गया इस तरह से इसको नट लगाएगा इसको बंक पर दिजिए एक और बार आपको इन्टिक्रेशन का साइन है पर यह क्या है इसमें double integrate करना है एक integration यह है और एक integration यह है ठीक है यह है initial velocity और यह क्या आपका displacement तो आपको यह formula याद करना है बहुत का formula है अगर आपको पतर करना है formula कहां से है तो मैं प्रूफ कर सकता हूं पर आपके ज्यादा मतलब का है नहीं प्रूफ एक बार आप चाहो तो देख लो लेकिन आपको formula तो ultimately याद ही करना है कि आपको प्रूफ ने करना है बैठना है जब आप प्रूफ करोगे देखिए पिछले बारे case में अभी हमने पहले इस ते इसका प्रूफ कर देखिए तो मैं तोहां से आया है एक बार आपको समझ मार जाएगा दिक्कत नहीं आएगी आपके पास पिछले बारी question आई थी आपको दिखान हो तो यह question आपकी आई थी ठीक है उ इधर क्या हुझाएगा यू प्लस integration F T B T इस तरह से यहां T1 से T2 जो भी इंकिलिमेटर ही होंगी चले इंकिलिमेटर ही होंगी चले इंकिलिमेटर ही होंगी तो हम solve कर चुके होंगी और देखिए पहले हम B निकाल चुके होंगी फिर उसको हम दोबार डिप्रेंसेट कर ले तो कोई दिकत निकाल चुके होंगी तो हम पहले हम निकाल चुके होंगी तो हम पहले हम निकाल चुके होंगी तो हम पहले हम V निकालेंगे तो 0 से T लिखना है आपको यहां पर 0 से T लिखना है तो इसको बोलते है इंस्टें यहां बिला सकते हैं तो हम पर 0 से T लिखना है यहां पर U हमने यूज कर रखा है, यह 0 से कि आज़ आज़ा है, ठीक आप एच्छी बात है, तो अपने पास V निकल आया होगा, आम क्या करेंगे, V के प्लेस पे Dx upon dt पूट कर देंगे, क्या पूट कर देंगे, Dx upon dt, और फिक इसे दुबारा कर लेंगे, इंटीग्रेट, तो Dx is equal to क्या जाएगा, यू प्लस इंटीग्रेशन Ft dt, whole multiplied dt, ऐसा आज़ेगा, यह पूट कर लिए हो, तो आगे बढ़ सलते हैं, आगे क्या करना है हमको, फिर हमें करना है, इंटीग्रेट बोस साइट, यहां पर कर लेंगे, हम X1 लिमिट यहां पर Ft dt का एक बार इंटीग्रेशन होई चुका था, पहले ही हो चुका है, फिर dt का मल्टीप्लाई करा आपने इसमें, और फिर एक और बार कर दिया, t1 से t2, यह तो पूट रिखा हो था, u, t2-t1, u तो आजाएगा, बाहर को होता है, dt का इंटीग्रेशन T आएगा, फिर लिम पूट करोंगा तो यह आजाएगा, एक और step लिख देता हूँ, कम कर दिया हमें, वैसे एक step, यहाँ dt आजाएगा, t1, यहाँ t2, इसको आप ऐसे रिखेंड दे, जब देगा, तो हम function of time रखके solve कर लेंगे, इसको बाद में, यह integration आएगा, सिंबल यहाँ पर, ft dt बंग कर है, यहाँ पर dt, और देखेंगा, यहाँ पर क्या जाएगा, x2-x1, तो x2-x1 के जो बोलते हैं displacement, दो positions के अंतर को ही तो बोला जाता है displacement, कि यह आपका हो जाएगा, s, कि यहाँ जाएगा, ut2-t1, प्लस, अभी हो जाएगा, सिदे-सिदे, t1, t2, f, t, dt, and multiply dt, कि यहाँ के प आप चाहें तो डारेक्ट इस फॉम्ले पर यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको फॉम्ले याद करने में प्रॉब्लम हो रही है, तो आप बिना इस फॉम्ले की बी कोश्चन स्वावड कर सकते हैं, बैं यह कोश्चन आपको समझाता हूँ कैसे करना है, तो नहों मैं और लेंदी नहीं करेंगे क्योंकि वैसे बहुत, दो बार करना है इसमें इसमें इंटिगेशन तो आसांसर रहते हैं, यह दिवल्बू टी माइनस टू मैंने लिया, सिंपल लिया, अब इसमें क्या करना है, अपने पास जो फॉम्ला है, अच्छा हाँ, इसमें निकारना है आपको displacement, find as between 4 seconds से, चलिए 2 से 4 पर लेता हूँ, 2 seconds से 4 seconds, ठीक है, आपको क्या पता करना है, displacement as पता करना है, between 2 से 4 seconds के बीच जो displacement कवर किया गया है, वो आपको पता करना पड़ेगा, ठीक है, अपने पास फॉम्ला है ही, क्या फॉम्ला है अच्छा, इनिशल लोश्टिस में देनी पड़ती है, तो इनिशल विरॉस्टि जो है पार्टिकल की वो मार्ली मेने 2 मीटर पर रखे, ए कोशन में आपको दिया होगा, ये कोशन है, तो कोशन में क्या दिया हुआ है, एक तो एक सिलिएरेशन है, function of time दे रखा है, इनिशल विरॉस्टिस आपको दे रखे 2 मी प्लस इंटीगरेशन लिमिट लग जाएंगी 2 से 4, यहां T बनाता है, यहां क्या आएगा, इंटीगरेशन, ठीक है, यहां पर जो function of time था, function of time क्या, T प्लस T तो है, तो F2, Ft जो था है, यहां पर कितना है, T प्लस 2 है, जिसको नहीं Ft भुलाता है, A is the function of time, तो Ft ले प्ल यहां पर एक ऐसा ब्रेकेट बनाले है, पहले जहां पर इंटीगरेशन इस तरह से लगाई है, और यह ब्रेकेट बन फिर एक और बार इंटीगरेट करना है, जबन इंटीगरेट करना है, इसको ध्यान अपना है, ठीक है बाद, S is equal to U की value कि अभी 2, 2 आ जाएगा, T2 माइन इस टू कुट करूँगा तो, ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, 2 से 4, ठीक, इसमें T प्लस 2, T हो गया, T स्वायर बाई 2, प्लस 2 इंटू T, एक बार हो गया, इसको इंटीगरेशन, यह अंदर वाला इंटीगरेशन हो चुका है, एक बार, ठीक है, अब आपने पास बचा इतने का इंटीगरेशन, सिर्फ इतने का इंटीगरेशन वाला, इतने का जो आंसर आएगा, बुझी आएगा, अब यह बार, और करना पड़ेगा, इसको आइंटीगरेट, तो, तूटो जब फोल हो जाएगा, यहापर, प्लस, अब आपको यह कितना हो जाएगा, यह एक तो इसक्वार भाई तू स्कार बाई टू रिमिट का रहा है लिमिट है आपी टू से लेगा, तो बान से कह जाएगा, एस इस इस इगल डू कह जाएगा 4 प्लस, पहजे 4 रकते है, 4, 4 जा 16, 4 जा 64, चीग है, 64 और अपन में 6 सब्सक्राइब करते हैं सिदे कितना जाएगा 16 ना जाएगा पिर माइनस लगा दीजिए तु एट भाई 6 और माइनस फोर आ जाएगा तु यहां पर पूट करना एक यहां पर पूट करना है अविल प्लास 64 बाई 6 माइनस एट बाई 6 कितना आयेगा 56 फिव्टी सिक्स बाई 6 प्लस आजाएगा आपके पास आपने पास 56 प्लस प्लस तो यह आगे आपके पास displacement S आपने प्लस जाएगा और सौश्ड गरेंगे प्ना आपने आपने जाएगा 24 प्लस 56 प्लस 72 प्लस इतना जाएगा 6 एगा यहां चेट बाद 12 हो गया 75 12 to 14 और यह हो गया 15 upon 6 तो बस यहां से छोड़े 152 upon 6 आगया आपके पास तो बस और इसे डिवाट करना चाहूं तो 274 कि आपके पास अगर आपको ऐसे नहीं करना था तो आप इस कोश्चन को अल्टर्मेट वैथर्स से भी कर सकते हो तो जिसा कि आपके पास एक या था यह था यह त्टी प्लेस त्वी एक तरफ लेंगे प्लेस टू मल्टिप्लाई डी टी एक तरफ लेंगे कि रोगी बार कि इंटेट कर लेंगे बोस साइट यू यालिक देंगे वी यालिक देंगे डी जीरो टाम टी टी प्लस टू या लिए आपके पास एक और इस तरह से भी आपके सॉल्व कर सकते हैं अगर आपको पॉंड याद नहीं करना है तो वी माइनस यू आ जाएगा यह दीवी का इंटेग्रेशन भी आएगा अपर लिमिट रखूँगा तो वी माइनस यू आ जाएगा तो वी माइनस यू हो जाएगा तो वी इस इबल तो यहाँ पर कितना आ जाएगा यू तो इधर आजाएगा यू प्लस टी स्कॉएड रखास तो प्लस टी आपके पास यह आप यह रहाए अच्छी बात यह आपने निकाल दे इसे हम बोलेंगे इंस्टेंटेंस अपर वी के प्लेश पर प्लेश पर दे आक जानते हैं वी इस उगल टू क्या होता है वी इस प्लेस पे dx by dt पूट कर देंगे, तो कितना जाएगा, 2 प्लस t square by 2 multiply 2t, अब यहाँ पर लिख देंगे आप dx, इधर लिख देंगे 2 into dt, plus t square by 2 into dt, plus 2t into dt, ठीक है, आप कर देंगे, integrate both side, यहाँ जाएगा x1, यहाँ जाएगा x2, यहाँ जाएगा आपकी पास dx, आपको दुना म पड़ेगा, इसमें आपको formula याद नहीं करना, आप सिधे process अपना के वो करते हैं, आपका integration 2d की करना हरा की दोनों यह की बात है, आप बात नहीं है, बस formula याद नहीं करना है आपको, तो आप यह भी, पुरा process समझ देंगे, कैसे करा आता है, यह formula के हमने रराय भी चुकिय है ना, बिल्कुल सेम आपको, इस परेंग तो यह जाएगा, x2-x1 is equal to, यहाँ पर देखें, तो यहाँ जाएगा, 2t plus t, sorry, tq by 6, प्लस यहाँ जाएगा आपका t square, limit देखें, तो limit आजाएगी, सिधे एक बार में t1 से, t2, t1 कितना था, t1 था, आपके पास 2, यह था 4, तो प्लस 16, minus 4, minus 8 by 6, minus 4, इस तरे साएगा, देखें, भी answer हो देगा, यह भी, 8, plus 64 by 6, plus 16, minus 4, minus 4, minus 8 हो गया, 8, 8, आप सिधे cancel कर दो, minus 8 by 6 आजाएगा, डिरेक्ट, यहाँ नहीं, कि इस चीचे पास यहाँ, 56 by 6, plus 16, तो यह आजेगा, 56 plus 6, 6 जा, 36, 6, 1, 6, 96, पोन में, 6, 6, 6, 12 आगे, 95, 14, 152, पोन में, 6, आजे आजाएगा, सब्सक्राइब कर लेंगे लेखिन अगर करते हैं सब्सक्राइब क्या होगा आपके पास इस केस में अगर तो एक्सिलिएशन है इस फंक्शन ऑफ तो हमें क्या क्या निकालना है एक तो हमें निकालना है instantanacy Speed किसी instantifer और को अब को displacement आप सिधे यहीं से निकाल सकते हैं इसमें दिख्टा तर्ली बात है, नहीं तो सब्सक्राइब निकाल सकते हो फंक्षन आप डिस्प्लेस्मेंट भी रखता है उसमें देखता अली बात नहीं है देखने कैसे सौर्ण करना होता है इसके लिए अपने पास फॉर्मॉला है आप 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 सिधे प्रॉसेस को फॉलोग कर लें कि ऐजधें कि देखान से एक बात इसमें क्या करोगे आप रमट क्या बद एक क्या करोगे इसम्द निक्रप्ट मुल्टकाइमि लिए अब फरक अब आपको एक बात दातों आपको याद रखना है जो ए होता है यह बराबर होता है इसकते हैं इंतिक दो बिख सब्सक्राभे भाबर होता है जोटेशन आपका अपको आपका आपके आपको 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 को आपको आपको अगिनियोग आपके यहां पर जो इनिशियल पोजिशनर को एक समान लेते हैं अगर ओर जिन सब्सक्राइब तो अच्छी बात पर ओर जिन से नहीं चल रहा है तो आपको इनिशियल को एक स्थ नॉट सिर्ख लेते हैं एक्स नोट का मतलब क्या हो गया इनिशियल पोजीशन इनिशियल पोजीशन तो जो विलॉस्टी होती है वो कितनी होती है यू होती है या कुछ यहां रखना है जब हम बात करते हैं इनिशियल पोजीशन की जो विलॉस्टी होती है तो यहां पर भी हम कर देंगे इंटीग्रेट वी डीवी अच्छा एक्स नॉट पर जो वेलोस्टी आएगे वह यू आएगे और जो एक्स किसी पोजिशन पर आएगी नॉर्मल उसको बोल जाएगी इतने बात क्लियर होगी चले वसको आगे देखिते हैं क्या आएगा पटा आएक्स नॉर्स से एक्स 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 अट्यूर्प धिएक्स नॉर्मल गया अब देखिए वी स्कुराइड वॉइक्स दी एक्स इंटीग्रेशन एक्स नॉर्मल से एक्स तो इसक्टारी आपके पास स्थोओं दाने वाला है तो यू नाट को ने i.pp 근데 लिगा पर अलए पह इंटिग्रेशन एपक्स डी एक्स नॉट से एक्स नॉट से एक्स नॉट का मतर वे इनिशे पोशिशन निकर जाएगा और बी स्कुर्ण यह फॉर्मडा आपके पास है चाहे तो फॉर्मडा याद कर दो चाहे आप सीधे प्रोचेस फॉलो कर लेना दोनों से आपके आउस प भूणिटी करके सौफ कर लेंगी है आप लिए प्लेश पेग्स बांडिटी लिखी आपको डिस्प्रेस्मेंट से रहा है कि अब आप में इसमें तो वी निकलेगा सब्ठीक वही तो भी आपका निकल हैगा इसलिक्ना रहा है मुश्य क्ट पार आप अब देख लेगां यह आपको फार्ट बैतने हैं तो आपको पता करना है विलासिटी एक x is equal to 4 पर आपको पता करना है पार्टिकल स्टार्ट फ्रॉम x is equal to 0 with velocity 2 meter पर सेकेंड यह क्या है यह होगी initial position यह होगी initial velocity तो आपको initial position दोनों कोशन में दे रखी है आपको x is equal to 4 पर velocity का पता करना है आपको दे रखाई यह चलता है और तब इसकी speed क्या थी वहाई 2 meter per second थी ठीक है आप देखते हैं सॉलिशन के आएगा इसका अटाबर सॉलिशन चेक कर लेते हैं क्या आने वाल है तो solution चुआएगा इसका वह आजाएगा आपके पास v is equal to क्या ने वाल है अब displacement तो सीधे 4 हो गया हो तो निकालना ही जरूत ही नहीं एक्स पराबर 0 से चला है और एक्स पराबर 4 पर पर बोशाएगा डिस्वेंट तो 4 हो गया तो वो इस पर पुछेगा विलिए आपसे इसकी पुछेगा velocity displacement तो और दिख रहा है अब हम बात को लेते हैं VT जैसे के आपको formula मैंने आपको उटाया था वी स्क्वाइर प्लस 2 इंटू Fx dx और लिमिट थी starting वाली 0 है और बार वाली क्या है 4 x is equal to 0 starting क्या है x इस इसक्वाइर पुर्बात क्यों भी b2 तो लिखी देंगे b2 u2 की value क्या है 2 तो 2 हो जाएगा 4 प्लस u2 4 जाएगा 2 fx देख लिजिए उपर क्या है यह होता fx ठीक है x प्लस 1 तो जाएगा x प्लस 1 इंटू bx 0 x acceleration की जो value होती है वही fx की value होती है क्योंकि x लेता fx की बराबर था तो x acceleration की जो value होती है वही fx की value होती है वही fx की value होती होती है तो 4 प्लस 2 x square by 2 plus x जाएगा limit जाएगी 0 से 4 जाएगा आपके पास v square तो भाई v square जाएगा 4 प्लस 2 इंटू आपके पास x square तो 4 के square 16 by 2 कितना हो गया प्लस 4 minus 0 minus 0 जाएगा जाएगा वी कितना जाएगा in कि इस तरह से सौलू करना है आपको यह कुई स्टेट हो जातो आप ध्यान से देख लेना अपने आप सब्सक्राइब लेना वाकि तरीका आपका यही रहने वाला है ठीक है चलिए तो अब एक और बच गया है लास्ट जब आपका जो एक्सिलिडेशन है यह हो फंक्शन आफ वेलासिटी तो अगर एक्सिलिडेशन आपको दे रखा हो नंबर थार्ड के से कि एक्सिलिडेशन इस फंक्शन आफ वेलासिटी तो आपको निकालना है मान लिजिए डिस्प्लेश्मेंट निकालना है यह नई पोजिशन निकालना है दोनों बातियां निकाल सकते हैं कि एक्सिलिडेशन पोजिशन और पार्टिकल तिक चली देखने क्याएं कि इसमें फॉर्मॉला आता है वह आता है इसलिए एक्स नॉट जू से वी आजाएगा आपके पास यहां पर वी दी वी अपॉन में क्या आजाएगा एफ पर वी फंक्शन ओफ वी ठीक है बेटिए यह आपके पास जो आएगा यह फॉर्म लग जाएगा तो पर आपके लिए तो इसका प्रूफ कैसे होगा भाई अभी मैं यह आपको कहा था जो ए होता है वो किसके पोलोता है वी डी वी बाई दी एक्स के पोलोता है अब इन दोनों को जो बाद वले शाए इनको इक वापस में पॉन में क्या जाएगा एपके पास पर तो इस बडागर हो जाएंगे यह दिवल्ट वेफ यह आ लिया अब कर दिया इंटिगे रोस है यहाँ पर लिमिट यू तो यहाँ पर क्या थी वही इस्टाइटिंग में एक्स नोट आ थी मैंने का था इनिशे कोजिशन पर इनिशे कोजिशन पर विल्वास्टी वही है तो क्वेशन नहीं बूलेगा जो सधापन है इनिशे विल्वास्टी इतनी हो जब बढ़कर अपकीवी हो चुद उसकी नहीं पोजिशन क्या है जो ने कितना इस्प्लेस्मेंट कवर कर लिए तो इस्प्लेस्मंट आजाएगा अगर है इस में इसी केस में दिस्प्लेस्मेंट में करना हो एक्स माइनस एक् होई डिस्प्लेशमेंट तो यू प्लस वी वी डीवी अपॉन में एक वी हो जाएगा तो डिस्प्लेशमेंट जो आपका आएगा वह यह हो जाएगा सीदे-सीदे अच्छा पूफ कर रहा था पूफ में पहले इसका तो पूफ देखने पहले बद प्रूफ में क्या था V db v db यहाँ पर आगया था fv इधर आगया था अपका dx अब कर दें इसको integrate both side तो यहाँ पर x not था यहाँ यहाँ जाएगा u यहाँ जाएगा v इसका integration जो जाएगा उसीदे x-x-node जाएगा इदर तो अच्छा लिखेगा था VdV upon FvU से भी नहीं यहां ठोफ है इसका ठीक है एक लिख देता है मैंने एक लाइना भी दित्यार को जाएगा है अब धीघए गार्फ यह रखा है Q क्यों कि क्या दे रिकार को बीक्यू चरी वाल पॉन भी माले तो थोड़ा आसाम जाएगा अपने पसकाम उन्हें माल लिया एक सेलेशन को वाल पॉन बी समझ नहीं है बागी इंटेशन तो पॉने ची चरी रिखने दिया हुआ है कि आफ फंड और नियुट 572 प्रे सकते हैं प्रे सब्सक्राइब उन्ub फॉन तो सेच्ट ten नोटेशनों सबॉड नियुख सेच्टाइब थ्यूया ना टॉल तॉ नहीं तटा ची अटुच है धिऴ सॉड़ि कि अटुच है दो तू प्षंटल ची पन टांद तू युडब द सब्सक्राइब इस तरह से कोशन दे रखाए आपको अच्छे देख सौट गुर लिखे आपटा पट जैसे कि मैं आपको पॉल्मला पता है था भी जो X is equal to होता है वो होता है X not U से V V into dv upon the function of V अच्छा यह तो function of V है तो एक ही value होती है तो बोलते है function of V function of V के place पर बन अपन भी आ जाएगा initial velocity is 2 meter per second और starts with starts from origin X is equal to 0 से इसमें start के ऐसा मांगेते हैं जरू नहीं कि 0 से start करता है कहीं से भी कर सकता है अभी कोशन है मैंने 0 से माल लिए यहां पर X not replace पर 0 लिक देना है तो U कितना है आपका 2 आ जाएगा V कितना है 4 आ जाएगा ठीक है F which value put करूंगा 1 upon V तो जाएगा पर कितना V स्क्वाइर क्यों हो जाएगा भी V स्क्वाइर 2 प्लस 4 V V उपर आगे V स्क्वाइर इन्टू D भी हो जाएगा तो यह जाएगा इंटीग्रेशन करने के बाद लिमिट क्या है 2 से 4 है तो X is equal to जो आएगा हो जाएगा 64 by 3 minus 8 by 3 कितना जाएगा यह 56 by 3 यह आपका अंसर हो गया दिगा भी इस तरह से हमस्वाइब करते हैं तो आई होप आपको पूरी बाद समझ में आ लगी हो भी विद वैरियेबल एकस्वाइरेशन इस तरह से कोशन्स कॉल्ब किये जाते हैं जो इस कॉशन्स पीछ से हमने बताई थी वह साई के सारी कॉंसेंट एकस्वाइरेशन के लिए थी तो अब नेक्स्ट आपक हम पॉल करेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्शेर आज के लिए तरह